हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुशील और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं hero मोटोकॉर्प की passion xtec के बारे में कि अगर आप passion xtec finance पे लेने का मन बना रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है, क्योंकि इसमें मैं आज आपको बताने वाला हूं कि आपका डाउन पेमेंट कितना आएगा और इसके बाद Emi कितनी आएगी, फाइनेंस के लिए कौन कौन से Document की जरूरत होगी, साथ में ऑन रोड प्राइस इसका क्या है। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों passion xtec के बारे में। तो अगर passion xtec की बात किया जाए तो hero मोटोकॉर्प इसे दो वेरिएंट में ऑफर करता है और जो है तीन कलर ऑप्शन में आपको मिल जाते हैं। सबसे पहला कलर ऑप्शन आप देख ही रहे हैं रेड, दूसरा है ब्लैक विद ब्लू और इसके बाद आपको जो है ग्रे कलर देखने को मिल जाता है। यानी तीन कलर ऑप्शन में ये आपको अवेलेबल मिल जाते हैं और दो वेरिएंट में ऑफर करता है। एक हो जाता है आपका ड्रम और दूसरा हो जाता है डिस्क। डिस्क की बात करेंगे तो डिस्क है और ड्रम की बात करेंगे तो 130 mm के दोनों साइड में यानी आगे और पीछे आपको ब्रेक ऑफर किया जाते हैं विथ IBS technology के साथ में। बात करते हैं दोस्तों इसके ऑन रोड प्राइस के बारे में। तो अगर इसके ऑन रोड प्राइस के बारे में बात करें तो दिल्ली में इसका जो ऑन रोड प्राइस है पंचानवे हज़ार छः सौ रुपये ऑन रोड प्राइस है। अब बात करेंगे दोस्तों इस ऑन रोड प्राइस में तो hero मोटोकॉर्प की इस गाड़ी में अगर आप ये गाड़ी परचेज करते हैं तो साइलेंसर पे साइलेंसर कवर लगा होता है, शीशा आपको मिलता है, साथ में जो है फाइव सर्विस फ्री मिलती है, फाइव ईयर इंजन की वारंटी मिल जाती है और फाइव ईयर का इंश्योरेंस आपको ऑफर किया जाता है। एक साल का आपका जीरो डेप मिलता है फर्स्ट पार्टी और चार साल का आपको थर्ड पार्टी इंश्योरेंस ऑफर किया जाता है। इसके बाद आपको हेलमेट और एक्सेसरीज अलग से परचेज करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने इस ऑन रोड प्राइस में हेलमेट और एक्सेसरीज को इंक्लूड नहीं किया है, क्योंकि वो आप अपने हिसाब से परचेज करते हैं और अपने हिसाब से आप लगवाते हैं। अगर आप फिलहाल जानना चाहते हैं कि एक्सेसरीज में hero मोटोकॉर्प इस गाड़ी को खरीदते टाइम कौन-कौन से आइटम ऑफर करता है, तो मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है स्प्लेंडर की एक्सेसरीज के बारे में, लेकिन सेम एक्सेसरीज आपको जो है इस गाड़ी के साथ भी दिया जाता है और मैंने प्राइस भी उसमें शेयर कर रखा है। अब बात करते हैं कि फाइनेंस के लिए कौन-कौन से Document की जरूरत पड़ती है। तो फाइनेंस के लिए बहुत ही इजी Document की जरूरत आपको पड़ने वाली है, सिर्फ आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और साथ में अकाउंट का एटीएम। एटीएम ही क्यों? क्योंकि एटीएम से आपकी जो जब आप Emi बनवाते हैं तो अकाउंट को जो है डिजिटल कर दिया जाता है, जिससे होता क्या है, जो Emi बनती है आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट हो जाती है और कोई लेट पेनल्टी वगैरह का सामना नहीं करना पड़ता है। लेकिन अगर आपके पास पासबुक है, उसके बाद स्टेटमेंट होगी, फोटो होगा, चेकबुक होगा और इसके बाद बिजली का बिल होगा, यानी आपके पास जितने ज़्यादा Document होंगे शोरूम से आप उतनी जल्दी फ्री हो सकते हैं और उतनी ही इजी तरीके से ये गाड़ी आप फाइनेंस करवा सकते हैं। अब जो मैं आपको स्कीम बताने वाला हूँ वो आईसीआई बैंक लिमिटेड की स्कीम है। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपकी जो Emi है वो कितनी बनेगी बीस हज़ार रुपये डाउन पेमेंट करने के बाद। तो अगर एक साल की Emi की बात करें तो चौहत्तर सौ अट्ठानबे रुपये की आपको जो है बारह किस्तें पेड करनी पड़ेगी। और वहीं अगर अट्ठारह महीनों की Emi की बात करें तो बावन सौ बानवे रुपये की आपको 18 किस्तें पेड करनी पड़ेगी। और वहीं अगर आपकी 24 महीनों की Emi की बात करें तो इकतालीस सौ बीस रुपये की आपको जो है 24 महीने की किस्तें पेड करनी पड़ेगी। यानी अगर आप दो साल के लिए फाइनेंस करवाते हैं तो आपको इकतालीस सौ बीस रुपये की Emi पेड करनी पड़ेगी। इसके अलावा आप तीन साल की Emi भी करवा सकते हैं, लेकिन आरओआई थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। आप बहुत सारी वीडियो यूट्यूब पे पा जाएंगे कि passion xtec आपको छः परसेंट पे फाइनेंस हो रही है, सेवन परसेंट पे फाइनेंस हो रही है, एट परसेंट पे फाइनेंस हो रही है। लेकिन आप जब प्रैक्टिकल करते हैं, यानी जब आप वीडियो देख के शोरूम पे जाते हैं तो वहाँ आपको बहुत ज़्यादा अलग बताया जाता है और ऐसे ही आपका भरोसा यूट्यूब से उठ जाता है। लेकिन जो मैंने आपको अभी स्कीम बताई है वो मैंने ऐसी स्कीम बताई है कि आपका सिविल स्कोर थोड़ा बढ़िया हो या फिर थोड़ा सा घटिया हो, लेकिन ये जो मैंने बताया है सेम स्कीम और सेम आरओआई के साथ आपको ये गाड़ी दे दी जाती है। अगर आप चाहें तो शोरूम भी विजिट कर सकते हैं। शोरूम की सारी डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखी है विद फोन नंबर। लेकिन अगर आप कहीं और भी रहते हैं, किसी भी इंडिया के किसी भी सिटी में रहते हैं, आप वहां भी जाएंगे और आईसीआई बैंक वालों से मिलेंगे तो सेम आरओआई के साथ में और सेम Emi के साथ में आपको ये गाड़ी फाइनेंस कर दी जाएगी। इसके बाद आप गाड़ी फाइनेंस कराने की सोच रहे हैं तो मैंने आपके लिए फाइनेंस के ऊपर एक अलग सा सेपरेट सा वीडियो बना रखा है, जो कि आपको फाइनेंस कराते टाइम ज़्यादा तो नहीं लूटा जा रहा है या फिर लूटा जा रहा है या फिर जैसे भी है, उससे आप काफ़ी हद तक यानी काफ़ी ज़्यादा बच सकते हैं। उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को जरूर देखें। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे मैं आपके लिए ऐसे वीडियो हमेशा लेके आता रहूँ। Thanks for watching this video, thank you.